हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। I hope आप सभी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं और मेरी जानकारी से आपको कई सारे लाभ मिल रहे हैं और आज जानकारी को आप आगे साझा भी कर रहे हैं। आज मैं बात करूंगी कि diabetic पेशेंट के लिए कौन सी चीजें जहर है। सबसे पहले मैदा और मैदे से बनी हुई चीजें, जैसे कि ब्रेड है, इंस्टेंट नूडल्स है। इस पे कितना बड़ा लिखा होता है कि फैट फ्री है, कार्बोहाइड्रेट कम है, शुगर फ्री है, कितना कुछ भी लिखा हो, इससे अट्रैक्ट नहीं होना है। इन चीजों को हो सके जितना अवॉइड करना है। घर पे बना के खाएं और हो सके जितना फाइबर जितना अच्छा लेंगे शुगर पेशेंट उतना अच्छा रहेगा। इसके अलावा ब्रेड वगैरह इस सब चीज के अलावा पफ जो भेल बनना होती है, जिससे हम भेल बना के बड़े चाव से खाते हैं, वो भी हमें नहीं खाए। राइस का ही तो होता है, तो राइस को भी अवॉइड करना चाहिए, उसे पफ को भी, इसको भी अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा आलू को जितना हो सके अवॉइड करना चाहिए। कॉर्नफ्लेक्स वगैरह होते हैं पैकेट में लिखा होता है शुगर फ्री, कार्बोहाइड्रेट कम, फैट कम, कितना कुछ लिखा होता है अट्रैक्शन के लिए। प्लीज उसको जितना भी हो सके अवॉइड करना चाहिए, जितने भी पैकेट फूड है, क्योंकि उसमें हिडन शुगर जरूर जरूर होती है। इसके अलावा शहद है, वो भी हमें अवॉइड करनी चाहिए। इसके अलावा ये सब क्या होती है, खून में ग्लूकोज को बहुत जल्दी रिलीज करती है, इसलिए। इसके अलावा फ्रूट जूस है, वो भी एक तरह से जहर है। साबूदाना है, वो भी कम से कम लेना चाहिए। इसके अलावा आर्टिफिशियल जितने भी स्वीटनर होते हैं वो कहीं ना कहीं शुगर को ब्लड में जाके बढ़ाते ही हैं। इससे अच्छा है जो चीनी है वो अगर वो भी है वो अवॉइड करनी है और स्वीटनर भी अवॉइड करना है। स्वीटनर जितना हो सके अवॉइड करें। इसके अलावा सलाद खाएं, पालक की सब्जी खाएं, ये सब लेके फाइबर अच्छा लेके, हेल्थी डाइट और जीवन शैली अच्छी रख के, योगा प्राणायाम करके जितना हो सके अपने जीवन शैली का ही एक तरह से बीमारी है diabetes, तो इसको ही ठीक करें जीवन शैली को, जिससे कि ये सब चीज ठीक रहे और वो diabetic पेशेंट अपनी प्रॉब्लम में ना आए, कोई हार्ट की प्रॉब्लम उसको बढ़े नहीं। इसलिए ये वीडियो और ये अपने diabetic पेशेंट जो भी आपके रिलेटिव्स वगैरह उनको जरूर भेजें। धन्यवाद। अभी भी चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। धन्यवाद।